हेलो दोस्तों, मैं कन्हैया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको स्कूल, कॉलेजेस एंड स्टडी से जुड़ी टिप्स एंड अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम DU B.ED entrance exam की प्रिपरेशन को आगे बढ़ाते हुए फिजिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आने वाले एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। And one more thing I want from your side, if you are watching these videos and preparing for DU B.ED entrance exam, so please let us know in comment section that how these videos are helping you and are these videos valuable for you all, and on which other topic do I need to take some more videos for you all, so that your preparation can go very smoothly and you can get something more, uh, regarding DU B.ED entrance exam. So let's get start this video, and if you are new on this channel, so please must subscribe this channel for getting more videos regarding DU B.ED entrance exam preparation and for DU B.Ed updates and other information. So let's start it finally. So the first question we have in this PDF is चाल कैसी राशि है। चाल एक अदिश राशि है और इसी के साथ साथ जो अन्य, अ, जो आपकी चीज़ें होती है जो कि एक अदिश राशि के रूप में मापी जाती है वो है कार्य, समय, द्रव्यमान, आयतन। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि एक अदिश राशि के रूप में मापी जाती है। इसके अलावा आपका वेग हो गया, विस्थापन हो गया, त्वरण हो गया, बल हो गया, ये सारी सदिश राशि होती हैं। ठीक है, ये क्या होती हैं सारी सदिश राशि। तो अगर आपसे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछ लिया जाता है या फिर आपके DU B.ED में ही पूछ लिया जाता है कि ये किस प्रकार की राशि है, तो आप यहाँ से आराम से जवाब दे पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है। तो प्रकाश वर्ष आप सभी को पता होना चाहिए कि एक दूरी का मात्रक है जो कि लंबी दूरी को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे कि ग्रहों के बीच की दूरी हो गई या फिर तारों के तारों के बीच की दूरी हो गई। तो इस प्रकार से लंबी दूरियों को नापने के लिए प्रकाश वर्ष का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा है आपका पारसेक क्या होता है। तो पारसेक भी एक प्रकार का दूरी मापने की इकाई होती है जिससे कि हम दूरी मापते हैं। ठीक है, इसी ये भी प्रकाश वर्ष की तरह होती है, बट ये पारसेक दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई होती है। ठीक है, नेक्स्ट है फिर आपका फॉर्मूलाज हैं कुछ, लाइक चाल का क्या फॉर्मूला होता है, तो दूरी बटे समय, ये आपका चाल हो जाता है। वेग निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, तो विस्थापन अपॉन में समय, ये आपका वेग निकालने का फॉर्मूला हो जाता है। इसी तरह फिर आपका त्वरण हो गया, वेग में परिवर्तन बटे में समय, तो ये आपका त्वरण हो जाता है। इसी तरह फिर कार्य है, तो कार्य बराबर बल इंटू में विस्थापन, ये आपका कार्य निकल जाएगा। तो ये कुछ फॉर्मूलाज थे जो कि बेसिक रूप से आप सभी को पता होना चाहिए। नेक्स्ट है फिर आपका ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये वाला और इससे नीचे वाला, अवतल दर्पण में अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब का आकार और प्रकृति किस प्रकार होगी। तो देखिए कोई भी अगर अवतल दर्पण है And before reading these Avtal and Uttal Darpan, you can go through its concept that what are Avtal and Uttal Darpan. In English we call this concave and convex lenses. So you can read about these more through the NCERT books. तो यहाँ पे अभी मैं सिर्फ आपको बताऊंगा कि अवतल दर्पण में अगर कोई वस्तु अनंत पे रखी हुई है तो उस वस्तु का प्रतिबिंब और आकार और प्रकृति किस प्रकार की होगी। तो देखिए, अगर अवतल दर्पण है और उसमें वस्तु, अ, अनंत पे रखी हुई है तो प्रतिबिंब का आकार बहुत ही छोटा होगा और प्रतिबिंब की प्रकृति जो होगी वो उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट है इसी तरह उत्तल दर्पण में अगर कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब आपका छोटा होगा, बट यहाँ पे जो प्रतिबिंब की प्रकृति हो जाएगी वो चेंज हो जाएगी, वो आपकी सीधी और आभासी हो जाएगी। ठीक है, उत्तल और अवतल में यही थोड़ा सा डिफरेंस है कि अगर वस्तु अनंत पर रखी हुई है तो उसका जो प्रतिबिंब की प्रकृति है अवतल दर्पण में उल्टा और वास्तविक बनेगा, जबकि उत्तल दर्पण में सीधा और आभासी बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, अनुप्रस्थ तरंग क्या होती है? तो देखिए, अनुप्रस्थ तरंग जब हम पानी में कोई पत्थर डालते हैं, पत्थर फेंकते हैं, तो जो उससे कंपन होती है और पानी की लहरें बन जाती हैं एक गोले टाइप में, तो वो वाली जो तरंग होती है वो अनुप्रस्थ तरंगें कहलाती हैं। ठीक है, उसे हम अनुप्रस्थ तरंग कहते हैं। और वहीं पे जो अनुदैर्ध्य तरंग होती है वो ध्वनि की आपने पिच एंड पेच देखी होगी, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो वो जो तरंगें होती हैं वो अनुदैर्ध्य तरंगें कहलाती हैं। ठीक है, तो ध्वनि की तरंगें अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं और जो पानी में पत्थर फेंका जाता है उससे जो उत्पन्न तरंगें होती हैं वो अनुप्रस्थ तरंगें होती है। इसके अलावा फिर है नेक्स्ट, सभी विद्युत चुंबकीय तरंगें फोटोन की बनी होती हैं। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि विद्युत चुंबकीय तरंगें किससे बनी होती हैं, तो फोटोन से। ठीक है, ये सारे एन सी ई आर टीज से निकाले गए फैक्ट हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है। एंड DU B.ED का जो भी एंट्रेंस होता है वो सारा N C E R T based question से ही होता है, तो ये आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपका ध्वनि की आवृत्ति को मापने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है, तो टोनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। फिर आपका, जब कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण के कारण गिरती है तो उसका त्वरण कितना होगा? ऐसी बात है, जो पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है वो 9.8 मीटर स्क्वायर होगा। नेक्स्ट आपका, चंद्रमा की सतह से पलायन वेग का मान पृथ्वी की सतह की अपेक्षा कम क्यों होता है? तो क्योंकि पृथ्वी की जो त्रिज्या होती है वो चांद से ज़्यादा होती है, क्योंकि चंद्रमा की त्रिज्या पृथ्वी की त्रिज्या से कम होती है और पृथ्वी की ज़्यादा हुई, तो इसीलिए जो पलायन वेग होता है वो पृथ्वी की सतह से अपेक्षित कम होता है चंद्रमा का। ठीक है, नेक्स्ट आपका, टेनिस की गेंद मैदान की अपेक्षा किसी पहाड़ी पर अधिक ऊंची क्यों उछलती है? तो क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, पर्वतों पर पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण कम हो जाता है, इसीलिए वहाँ पे जो गेंद है वो अत्यधिक उछलती है।
नेक्स्ट है फिर आपका घड़ी में चाबी देने का उद्देश्य इससे, इसमें किस ऊर्जा का भंडारण करना होता है? तो जब हम किसी घड़ी या फिर खिलौने में चाबी भर देते हैं तो उसमें स्थितिज ऊर्जा का हम स्थितिज ऊर्जा भर देते हैं। लाइक आपने पढ़ा होगा जो स्प्रिंग होती है या फिर किसी प्रकार की कोई ऐसी चीज़ है जिसको हम सिकोड़ सकें और उसके बाद फिर वो चपटी हो जाती है, बट हम जब छोड़ते हैं तो उसे तेज़ी से निकल जाती है। जैसे आपका तीर धनुष हो गया, कोई स्प्रिंग हो गई, इसी तरह की कुछ चीज़ें होती हैं, तो उसमें आप स्थितिज ऊर्जा का भंडारण करते हैं, स्थितिज ऊर्जा को भरते हैं, ठीक है। फिर इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसी वस्तु का भार अधिकतम किस में होगा? तो निर्वात अवस्था में किसी वस्तु का भार सबसे अधिक होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक पत्थर को गहरे तालाब में फेंका गया, पत्थर पानी में जैसे जैसे नीचे जाएगा उस पर उत्प्लावन बल में क्या बदलाव आएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो उत्प्लावन बल एक समान रहेगा, ठीक है, किसी भी प्रकार का कोई इस पर उत्प्लावन बल में चेंज नहीं होगा। उत्प्लावन बल के बारे में हमने इससे नेक्स्ट वीडियो में भी पढ़ा था, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट इसका पता होगा। इससे, इसके बाद है फिर आपका वायुमंडल में बादलों के तैरने का क्या कारण होता है? तो वायुमंडल में तैर, बादल के तैरने का कारण यही होता है कि बादल का जो घनत्व होता है वो बहुत कम होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है इसके अलावा, उड़ान भरने से पहले हवाई जहाज रनवे पर क्यों दौड़ता है? तो वायुदाब बढ़ाने के लिए हवाई जहाज को रनवे पे पहले दौड़ाया जाता है, फिर उसके बाद वायुदाब बढ़ जाता है तो अपने आप जो फ्लाइट है वो ऊपर टेक ऑफ कर जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, वर्षा होने से पहले पसीना क्यों निकलता है? तो वायुमंडल में आर्द्रता अधिक होने के कारण पसीने का वाष्पीकरण नहीं हो पाता है, इसलिए जो वर्षा होने से पहले है पसीना हमारा ज़्यादा निकलता है, ठीक। क्योंकि वायुमंडल में आर्द्रता है, नमी है ज़्यादा, तो जो हमारा पसीना वो जल्दी से वाष्पीकृत नहीं हो पाता, इसीलिए जो पसीना है हमारा ज़्यादा निकलता हुआ दिखाई देता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, कोहरा कैसी रात में बनता है? कोहरा कैसी रात में बनता है? तो शुष्क एवं ठंडी रात में बनता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जामिया मिलिया इस्लामिया के बीएड एंट्रेंस में ही पूछा जाता है और आपके डीयू में भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, यदि जल को 10 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस तक लाया जाएगा तो क्या होगा? तो जल का घनत्व 4 डिग्री सेल्सियस तो कम होगा और फिर उसके बाद बढ़ने लगेगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रकाश के प्रकीर्णन का संबंध किससे है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन का संबंध आपके प्रोफेसर रमन से है और इन्हीं, इसी के लिए उन्हें, आ, उन्हें नोबेल प्राइज़ भी मिला था, ठीक है। आपको ये याद रखना है कि प्रोफेसर रमन को किस चीज़ के लिए, किस आविष्कार के लिए उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला था, तो प्रकाश के प्रकीर्णन के सिद्धांत के लिए, ठीक।
नेक्स्ट प्रश्न आपका, प्रकाश अपवर्तन का नियम किसने दिया था? तो स्नेल ने प्रकाश अपवर्तन का नियम दिया था। तो यहीं तक आज की वीडियो छोड़ते हैं, बाकी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कुछ और इम्पोर्टेंट के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। बाकी आज के लिए इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपके एंट्रेंस में और आपकी प्रिपरेशन में। सो, मिलते हैं इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल को SUBSCRIBE करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन होगी हम आने वाली वीडियोस में अपडेट कर देंगे आपको। तो thank you very much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the very best for your preparation and do very hard work for your preparation so that you can crack the DU B.ED entrance in one way only. So once again, all the very best. Thank you so much. Have a nice day. Bye.